नमस्ते कैसे आप साथ चलिए करते हैं। देल की बात एकदम साथ, आज यम मूवी डिवीव करेंगे, नहीं नहीं, आज मूवी डिवीव नहीं करेंगे, आज हम एक एकी डियक्षन करने वाले हैं। बहुत समय से मेरे चैनल पर कोई वीडियो आया नहीं है जिसके उपर हम बात करें और टाइम भी नहीं निकल पा रहा था असूर आया हुआ है पहले तो सुना था एक दो दिन एपिसोड आएगा फिर एकदम से सारक सार एपिसोड डाल दिया एक दो दिन में उसको भी देखके उसके उपर हम बात जरूर करेंगे जरा हटके जरा बचके आया है उसका रिव्यू आज ही आ जाएगा हमारे चैनल पर असूर से याद आया हमारे देश ने जो एक नया संसत्भवन बनाया सारे असूरों ने मिलके उसका बॉयकोट आखिर क्या क्यों चलिए हम वही आज देखना चाहते हैं कि आखिर क्या है हमारे संसत्भवन में जिस सारे के सारे असूर उसका बॉयकोट कर दिया वीडियो थोड़ा लंबी होनी वाली है क्या पता आप लोग देख भी लिए हो फिर भी आईए हम मिल के इस वीडियो को देखते हैं और देखते हैं आकिर है क्या उस अंसत भगण में जिसका इतना जाद अब विरोध हो रहा है भारत विविदता का गरपर एकता की मूरत और लोक तंत्र की जननी यहां गणतांत्रिक विवस्थाओं के उदाहरण है वेदों में वैशाली की गण परिशत के उतकोचों में आचारे चानक्य के अर्थ शास्त्र में उत्तरा मेरूर के शिला लेखों में वर्णित चोल सामराज्जी की पंचायत विवस्था में उनकी गणम और वार्यम विवस्था में भगवान बस्वेश्वर की अनुभव मंटपम की धारणा में गण सभा गणपती समिती लोकपाल जैसे शब्द भारत में हजारों साल से अस्तित्व रखते हैं स्वरूब बदलता रहा संसकार नहीं बदलते समय के साथ भारत बना विश्व का सबसे विशाल लोकतन जिसका साक्षी बना हमारा संसद्धवन करीब एक शताब्दी पहले 1927 में आप निवेशिक हितों के लिए ये काउंसल हाउस बना देश आजाद हुआ ये भारत की संसद्धवन यहीं पर हमारा संविधान रचा गया आज यहीं से लोकसभा के 545 और राज्यसभा के 245 सदस्य भारत के नागरिकों का प्रतनिधित्व करते हैं विचार विमर्ष की तंदरुस्त प्रक्रिया से देश को दिशा दिखाती है ये गोल आकार संसद्ध इतिहास की कई अभूत पूर्व उपलब्धियों का साक्षी संसद्धवन समय के साथ यहां परियाप्ट जगह और सुविधाओं का अभाव होने लगा था आधुनिक तक्नीक का क्रियानवयन चुनोती पूर्ण हो रहा था ऐसे में विगत कई दशकों से कई सरकारों ने नए भवन की आवशक्ता को महसूस किया पर इसे साकार करने का साहस किया गया माननिय प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के नेत्रित्व में और 10 दिसंबर 2020 को संसद्ध के नव निर्मित भवन की आधारशिला रखी गई थाई वर्ष से भी कम समय में 65,000 वर्ग मीटर में पहले इस भवन का लगभग 60,000 श्रमवीरों द्वारा 23,000,000 मानब दिवस से भी अधिक स्रिजित रोजगार से निर्मान कार्य पूरा किया गया जो अपने आप में खीर्तिमान है भारतियों द्वारा भारतियता के विचार से ओतपोत भारत के संसद भवन के निर्मान का शुवारम हमारी लोकतांत्रिक परंपराओं के सबसे एहम पड़ाओं में से एक है नए भारत के हर नागरिक की आकांग्शाओं और उज्ज्वल भविष्य को समर्पित संसद के नए भवन का निर्मान मौजूदा संसद भवन के प्रांगण में ही किया गया है आने वाले समय में संसद के नए और मौजूदा भवन एक दूसरे के पूरत होंगे इस भवन में प्रवेश के छेह द्वार हैं जो भारतिय सभ्यता के अनुसार प्रकृती को अपनी कृतग्यता व्यक्त करते हैं मकर और हंस यानी जल को नमन शारदुल और गर्व यानी नभ को नमसकार अश्व और गज यानी खल को प्रणाव संसत के नए भवन का नया विराट लोगसभा कक्ष जो राश्ट्रिय पक्षी मोर से प्रेरित है इसका आकार मौजूदा लोगसभा से लगभग दो गुना बड़ा है नया राज्यसभा कक्ष राश्ट्रिय पुष्प कमल से प्रेरित है जिसका आकार भी मौजूदा राज्यसभा कक्ष से लगभग देड़ गुना बड़ा है ये भवन देश की जनता को समर्पित है इसलिए लोगसभा और राज्यसभा में जनता के स्वागत के लिए विशाल दर्शक दीरगा का निर्मान किया गया है अत्याधुनिक डिजिटल उकर दोनों सदनों की सुविधाओं को नया आयाम देते हैं यहां सदन की कार्रिवाही को विभिन भाषाओं में सुना और पढ़ा जा सकता है सदस्यम के लिए बायोमेट्रिक की सुविधा है वोटिंग के परिणाम और सदन की कार्रिवाही के प्रसारण के लिए विशाल मल्टी मीडिया दिस्प्लेइ आटोमाटिक कैमरा कंट्रोल और कमान सेंटर का भी निर्मान किया गया है ये नया स्मार्ट भवन पूरी तरह से पेपरलेस है इस भवन के एक भाग में लोकसभा है दूसरे में राज्यसभा और इस भवन का केंद्र समर्पित है हर भारतिये को जिनके लिए सेंट्रल फॉयर में बना है सम्विधान कक्ष जहां वे भारत में लोकतंत्र के अतीच से वर्तमान की यात्रा का अनुभव कर सकते हैं यहीं भारत की सम्विधान की डिजिटल प्रतिरूपी भी रखी गई है इसी सेंट्रल फॉयर में उपर की त्रिकोनिय छट से सूरी की किर्णे ब्रह्मान्ड का भ्रह्मन करते हुए पेंडिलम क्लॉक पर गिरती है यह किर्णे बर्गत के पेड़ को नहलाती है और सदस्यों के लिए निर्मित कक्ष पुस्तकाले भोजन कक्ष में फैल जाती है आत्म निर्भर भारत के प्रतीक इस भवन के निर्मान में भारत के हर भागने अपनी भागीदारी निभाई है कहीं महराश्ट्र की सागौन की लकडी सजी है उन्ही से दोनों सदन में अशुक चक्र भी बना है कहीं राजस्थान का शांदार स्टोनवर्क कहीं उत्तरप्रदेश की कालीन विछी है कहीं ध्रिपुरा की बैंबू वुट फ्लोरिंग वहीं सफेद मार्बल गुजरात से आया है एक भारत श्रेष्ट भारत की भावना से प्रेरित सभी वर्गों प्रांतों ने मिलकर बनाया है ये भवन ये भवन इको फ्रेंडली होने के साथ साथ हुकम्प रोधक भी है सत्रा सौ से अधिक दरवाजे खिडकियां है साढ़े तीन किलोमीटर लंबे बिल्दिंग कोरिडोर्स है ये भवन विकास और विरासत का अद्भुत संगम है एक तरफ यहां सुरक्षा और सुविधा के लिए स्मार्ट फीचर्ज और स्मार्ट एक्सेस की दवस्था है वहीं भारत की प्राचीन कलाओं का अध्भुत एकी करण भी है तो नया भवन आत्म निर्भर भारत के निर्मान का गवा बनेगा पुराने संसत भवन में देश की आवशक्ताओं की पूर्ती के लिए काम हुआ तो नये भवन में 21 सदी के भारत की हाकांशाय पूरी की जाएगी नये भारत के आत्म विश्वास को बढ़ाता विकसित भारत के संकल्प को गती देता ये है हम भारतियों का संसत भवन मेरे तो प्रस्मली बहुत अगांशाय संसत भवन से क्या ये पूरे दुनिया के हिंदुों के लिए घर बना पाएगा भारत को ये सबसे बड़ा अकांशाय मेरे दिल में क्या ये हमारा भारत देश पूरे दुनिया के हिंदू का घर बन सकता है पूरे दुनिया में कहीं भी किसी भी हिंदू पे कोई अत्याचार होगा क्या भारत उसके साथ खड़े होने के लिए तयार है मेरी सबसे बड़ी अकांशा यहीं और संसत भावन में पूरा भारत समाया हुआ है असुरों को जाएगा जाएगा ही जब वहाँ जाएगा और जाके देखेगा पूरे भारत को इस इंडिया वाले को कितना तकलीफ होने वाला है इसका हम अंदाजा भी नहीं लगा सकते हमारे लिए यह बहुत ही जाद गर्व की बात है हमने अपना नया संसत भवन बनाया है असूर लोग परेसान हो रहा है उसको होने दीजिए चलिए फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में लाइक कर दिए शेयर प्रेट सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को नमस्ते